नाम रूप सच्च है आप जैसे जैसे पाली पढ़ेंगे या जैसे जैसे धमपद पढ़ेंगे या जो बुद्ध की वानी है, बुद्ध की वचन है या जो बुद्ध के उदान है, उद्गार है या जो भी आप बुद्ध से समधिती यानि पुरानी भाषा समधित चीजे बढ़ेंगे तो उसमें दो शब्द बहुत important है नाम और रूप नाम बोलते हैं computer के software को यानि अगर आप software को बोलना चाहें हिंदी में तो उसको नाम बोल सकते है और अगर आप computer का hardware है उसका जो ढकन है या खोका है या keyword है जो सामान उसका है उसको अगर बोलना चाहें या machine है उसकी तो उसको आप बोल सकते हैं रूप यानि कि computer में जो hardware है उसको आप रूप कह सकते हैं और जो software है उसको आप नाम कह सकते हैं परानी भासा के ओरिजिनल नाम है और मनुस्य के जो मनुस्य चलता है उसके अंदर जो उसको चलाता है उसका सौफ्ट्वेयर उसको नाम बोलते हैं इसलिए हर एक मनुस्य का नाम पड़ता है बिसकली नाम का मतलब होता है कि इसका करेक्टर कैसा है और इसका सौफ्ट्वेयर के बारे में पता चल जाता है इसका सरीर कैसा है रूप में ये काला है मोटा है पतला है लंबा है खराब है ये हम रूप के अंदर लेके आते हैं और इसका वहवार कैसा है ये कैसे आचन करता है इसकी चेतना कैसी है चित कैसा है इसको हम नाम के अंदर लेके आते हैं तो किसी किप को चलाने के लिए, दो हिस्सों में, या किसी भी computer को, या किसी भी mobile को चलाने के लिए, दो हिस्से होते हैं, यहां तक कि जिस camera से recording हो रही है, उसकी भी दो हिस्से हैं, एक उसका software है, और एक उसका hardware है, यानी नाम और रूप. पुराने समय में जब व्यक्ति मर जाता था, तब चुंकि सभी लोग पाली जानते थे, सभी लोग चित्ति के वारे में जानते थे, मन के वारे में जानते थे, या रूप के वारे में जानते थे, और सारे सारे लोग जो बुद्ध की पंच सील हैं, और जो बुद्ध की विप ले जाते थे, क्या वाक्य है ये, नाम रूप सच है, यानि कि नाम रूप सच है, ये बलकोल जैसे आरे सच बताएं हैं, भगवान बुद्नेचार, ये आरे सच का ही एक रूप है, कि नाम रूप सच है, यानि व्यक्ति है अगर जीव है तो उसमें नाम रूप होंगे, ये ब ठीक है, हम जानते हैं, नाम रूप सच है, सच है, सच है, फिर बोलते थे, गत ही सच है, यानि गत माने जो बीत गया, जो चला गया, जो खतम हो गया, जो गती खतम हो गया, वो सच है, यानि कि एक ना एक दिन, ये जो hardware है, ये खतम होना है, इसका software यहां से release होना है, जाना है, यह बात सच है यानि गत ही सच है तो पीछे वाले लोग बोलते थे सच है सच है फिर बोलते थे अत्तो गत है अब यह जो sentence बोला जाता था अत्तो गत है अत्त माने होता है स्वैम यानि कि जो हम है जो जीव है उसको अत्त बोला गया है अत्तो गत है यानि कि यह जाना है जो स् कि अपना सुना होगा खुद ही खुद का नाथ है बग्मान बुद्ध ने बताया है आप सुमैम के शुएम नाथ है तो अथ तो है यानौ के हमें एक दिन खतम होना है जाना है पीछे वाले लोग कहते थे सच है सच है तो इस तरह सभी लोगों को समझाय जाता था और सब लोग जो विपस्दाशादुन नहीं भी करते थे उनको ये वाक्या अच्छी तरह से समझ में आते थे नाम रूप सच है इसलिए जब भी आपको लगता है कि कहीं कोई ऐसी बात है तो आप इसको समझकर लोगों को समझा सकते हैं और वहाँ लोगों को बता सकते हैं कि नाम रूप सच है सच है सच है धन्यवाद नाम रूप सच है सच है सच है गत ही सच है सच है सच है अत तो गत है गत है गत है नाम रूप सच है सच है सच है झाल झाल